अस्सलाम वालेकुम, मैं तारी अपनी होस्ट zoya baloch और तुसां देखदे पे हो waseb tv ते roti Da suwad programme. और नाल नाल इंदे roti Da suwad programme ता सारा अज चलदा ही रासी, जिवें कि हमेशा तो चलदा आंदे। और waseb tv घिनते आंदा पे तुहाडे वास्ते बे भी नवें नवें दिलचस्प प्रोग्राम, बहुत मौज मस्ती होसी, हल्ला गुल्ला होसी उंदे विच। और ई भी शो च जिवें कि सवादी असां चीज़ां बनांदे हैं, जिवें साडे शो दा नां है roti Da suwad, ढेर सारे सवादियां गालीं करेंदे हैं। सवाद तो असां शुरू करे सो शो। और सारी जेह्ड़े मनी मनाई मरूफ और पॉपुलर शेफ हैं chef muneeza जी, उन्हां कोलों पुछसूं अज क्या बनेंदे पे और अज क्या स्वादिष्ट साकू खवेंदे पे। जी अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम ज़ोया, क्या हाल है आपके?
मैं बिल्कुल ठीक। जी मुनीज़ा जी, तुसां दसेसो अज आपां क्या बनेंदे पे हो?
आज जो है हम बहुत मज़ेदार सी चीज़ बनाने वाले हैं जो कि है BarBQ Chicken Biryani.
Chicken biryani. Chicken biryani ते मुनीज़ा जी हर एक लेडीज़, हर एक औरत दी ये फेवरेट डिश है और बल्कि कमज़ोरी है कि तई मैंने अगर कोई डॉक्टर भी मना कर दे ना बिरयानी को हाथ नहीं लावना तो उन्हें खावना, क्या ख्याल है?
बिल्कुल, और बिरयानी तो मेरे ख्याल से औरतों की नहीं, मेरे ख्याल से आदमियों की भी सबसे ज़्यादा फेवरेट होती है, पसंदीदा होती है। लेकिन अगर उसमें थोड़ी सी वेरिएशन की जाए, थोड़ी सी चेंजिंग की जाए, तो किस तरीके से हम बारबेक्यू का टच देते हुए उसको बनाएं तो उसका मज़ा और भी जो है वो निकल के आता है फ्लेवर, और बिल्कुल एक डिफरेंट चीज़ हो जाती है।
हम्म बिल्कुल
जब कोई दावत हो, कोई अचानक से, किस तरीके से झटपट तरीके से आपने BarBQ Chicken Biryani बनानी है, वो आज हम आपको सिखाएंगे।
बिल्कुल। अज मुनीज़ा जी आपा को दसेसन कि की तरीके ते झटपट बिरयानी बनींदी है। अक्सर मेहमान आए बैठे होने ते मतलब आपा सोचे ना चावल बना गए, क्योंकि चावल इजी होने, बढ़ गए ते खा गए ना रोटी पकाई ते ना सालन बनाया, do do झंझट कौन झेले।
हाँ
तो अज असां तक दसेसूं मुनीज़ा, chef muneeza जी दसेसन कि किवें बनी सी।
बिल्कुल
मुनीज़ा जी आपा शुरू करूं, क्या ख्याल है?
बिल्कुल शुरू करते हैं। अच्छा, साथ साथ बिरयानी के लिए सबसे जैसे बात की अभी ज़ोया ने कि चावल जो है वो बहुत ज़्यादा जो है लोग पसंद भी किया करते हैं ज़्यादातर।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अब वो रोटी का ट्रेंड तो बहुत कम ही हो गया है। तो चावल जो है हमने यहाँ पे क्या किया था कि आप कोई भी चावल ले लें, ज़्यादातर बिरयानी में जो है ना वो सेला चावल इस्तेमाल किया जाता है। तो अगर आपके पास सेला चावल है तो उसको आपने दो घंटे पहले भिगो देना है।
हम्म
अच्छा, बासमती चावल है तो आप आधा घंटा भी भिगो देंगे तो काफ़ी होता है, लेकिन बासमती चावल को ना थोड़ा संभालना मुश्किल होता है बहुत से लोगों के लिए।
जी काफ़ी साडे waseb tv ते जेह्ड़े साकू बहुत सारे बल्कि साकू Pakistan देदा बैठे, Pakistan तो बाहर भी लोग देदे बैठे सन waseb tv ते।
और waseb tv ते जितनी waseb दियाँ खवातीन हैं उन्हां को ज़रूर ये गाल थोड़ी थोड़ी समझ आई होसी। साडे वडेरियाँ भी ॾेधे बैठे ना कि भाई तुसां केह्ड़े चावल दा नां कीते वे?
सेला चावल, सेला और बासमती, दो तरीके के चावल।
बासमती बासमती। बांस बांसपति क्योंकि सारी जेह्ड़ी waseb दी खवातीन है ना ओह् आखदे न बांसपति। बांसपति चावल कन थोड़ा जिहा तुसां ना तो थोड़ा जिहा बचते रौह्ना अवॉइड करने पकाओ ज़रूर पकाओ लेकिन सेला चावल ज़्यादा यूज़ करो ज़्यादा इस्तेमाल करो। जी।
बिल्कुल, तो उसमें क्या होता है कि थोड़ा आप सेफ प्ले करते हो, चावल टूटने का डर नहीं होता और आपका चावल अच्छा खिला खिला बनता है।
हम्म। हाँ।
ठीक है। अच्छा, सबसे पहले हम क्या करेंगे, मैंने इसके अंदर सिर्फ पानी डाला था और इसको मैं बॉईल कर लूँगी पानी को चावल के लिए। फिर उसके बाद साथ साथ हम जो है ना हमारी चिकन को मैरिनेट भी करेंगे और आपको बताएंगे कि हमें किस तरीके से बनाना है।
हम्म।
अच्छा, जो है चावल के पानी में ना हमने शामिल करना है एक तेज़ पत्ता, ठीक है, और
ए इन पत्ते को क्या सॾींदे?
तेज़ पत्ता, ठीक है, साथ में दो हरी इलायची आपने ले लेनी है,
तेज़ पत्ता। लाचियाँ जेह्ड़े दुद्ध च पैंदे न ओह्
हम्म, ठीक है, एक दालचीनी का टुकड़ा ले लेना है, ठीक है, और साथ साथ इसके अंदर दो से तीन लौंग आपने डाल देने हैं और थोड़ी सी काली मिर्चें, चार से पाँच काली मिर्च के दाने हम इसके अंदर डाल देंगे।
दालचीनी दा टुकड़ा सही थी गया। अच्छा। अच्छा लौंग थोड़ा थोड़ा जिहा ज़्यादा नहीं सटना ना।
हाँ ठीक है, बस। और एक जायफल और जावित्री का हमें थोड़ा थोड़ा टुकड़ा डाल देना है।
ये क्या चीज़ है?
जायफल,
जायफल। अच्छा सारे जिवें कि साकू ॾेधे बैठे waseb tv ते बहुत सारे खवातीन बहुत सारे सारे वडेरियाँ जेह्ड़े होंदे ना उन्हें को भला इन्ने काफ़ी मासूम होंदे उन्हें को इन्नी चीज़ें दा पता नहीं चलदा ना। एह् तुसां एह् दस्से सो वेंदे इक मजीद इंदा कोई बिया भी ना है जायफल दा या एह् की किवें मिलदी है शॉप तो मिलदी है या पंसार?
बिल्कुल, ये ये जहाँ गरम मसाला मिलता है वहाँ जायफल जावित्री आपको आराम से मिल जाएगी, बहुत आराम से मिल जाती है।
अच्छा एह् हर हर खाने च यूज़ थींदी है?
हाँ हाँ, हर खाने में भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ज़्यादातर कोरमे और बिरयानी में इस्तेमाल होती है और जर्दे में भी डलती है, इससे खुशबू बहुत अच्छी आती है।
क्यों? अच्छा खुशबू आंदी है जायफल ओके।
हाँ ठीक है। और ये बड़ी इलायची जो है वो एक जो है हम इसके अंदर शामिल करें और इसके अंदर नमक हम शामिल करेंगे ताकि हमारे चावल में जो है वो नमक का फ्लेवर जायका आ जाए। ठीक है,
बिल्कुल पानी नमक आपां शामिल कर देवणे।
हाँ, तो इसके अंदर मैं दो से तीन चम्मच जो है वो नमक की शामिल कर रही हूँ, क्योंकि ये जो नमक है ये वॉश हो जाता है, पानी से धुल जाता है, तो नमक तेज़ नहीं होगा चावल में।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है। अच्छा, चावल जो है हमने तकरीबन आधा किलो लिए हैं, 500 ग्राम लिए हैं।
अच्छा अध अधा किलो चावल च असां देखो पानी च कितना असां ओह् सट्टे नमक सट्टे ताकि पानी भी नमकीन थी वञे ते चावल भी उंदे विच हाँ नमक दा ज़ायका आ वञे।
ठीक है, चावल में भी नमक का जायका आ जाए। और एक चाय का चम्मच के करीब मैं इसमें ज़ीरा शामिल कर रही हूँ।
और जिवें कि हमेशा हर शो च हर प्रोग्राम च साडे waseb tv ते साडे roti Da suwad प्रोग्राम च असां दसंदे कि ज़ीरा थोड़ा जिहा भुन ते पाओ तो ज़्यादा बेहतर है ताकि बिया भी कुन्नी को स्वाद लग वञे।
बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, साथ साथ हमने यहाँ पे चिकन ले ली है।
बिल्कुल।
चिकन हमने ली है 500 ग्राम और इसके अंदर अब मैं तमाम मसाले शामिल करने लगी हूँ।
अच्छा।
ठीक है, इसको हम पहले से मैरिनेट कर लेंगे, जिसमें हमने यहाँ पे लिया है दही।
हाँ हाँ।
ठीक है, दही के अंदर पहले मसाले शामिल कर लेंगे और फिर ये दही हम चिकन में शामिल कर लेंगे।
बिल्कुल।
अच्छा, इसमें जो है मैं एक चम्मच जो है वो हल्दी का ले रही हूँ, एक चाय का चम्मच। साथ साथ इसके अंदर लाल मिर्चें जा रही हैं, एक चाय का चम्मच।
अच्छा। वाह जी।
ठीक है। अच्छा, अब आपको तो पता है हम तो चटपटे खाने बनाते हैं।
बिल्कुल चटपटे खाने बड़े ने आपा।
ठीक है, सही है। नमक इसके अंदर हस्ब ज़ायका आपने डालना है या जितना आपको पसंद हो। कुटी हुई लाल मिर्चें डालने हैं इसके अंदर एक चाय का चम्मच, क्योंकि आपको पता है तीखा जो है वो बड़ा, बिरयानी जो है वो तीखी अच्छी लगती है ज़्यादा।
हम्म। बिल्कुल बिरयानी तो भाई ਉਹ ਚੰਗੀ ਲੱਗਦੀ ਕਿ ਮਜ਼ਾ ਆਵੰਦੇ ਨਾ ਵਲ ਨਾਲ ਬੋਤਲ ਸ਼ੋਤਲ ਕੋਈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਵੀ ਮਜ਼ਾ ਬੰਦਾ ਘਿੰਦਾ ਰਹਿੰਦੇ।
हाँ।
ਮਾਹੌਲ ਹੋਵੇ ਵਾਲਾ ਫੈਮਿਲੀ ਹੋਵੇ ਕਜ਼ਨਸ ਆਏ ਹੋਵੇ ਹਾਂ ਘਰ ਚ ਹੱਲਾ ਗੁੱਲਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਤੂੰ ਬਿਰਿਆਨੀ ਦੇ ਪਲੇਟਾਂ ਹੱਥ ਚ ਹੋਵਨ ਆਹਾ क्या वक्त याद दिवा दी ते मुनीज़ा जी।
बिल्कुल। आय हाय, क्या बात है, क्या बात है। तो आज अभी हम खाएंगे ना इसके साथ ही सारा। <laughs> ठीक है।
इंशाअल्लाह।
अच्छा, इसके अंदर मैंने जो है तकरीबन एक चम्मच चाय का चम्मच देगी लाल मिर्च शामिल करी है, एक चाय का चम्मच चाट मसाला शामिल करें इसके अंदर।
हम्म।
अब जा रहा है इसके अंदर पिसा हुआ गरम मसाला, ये एक खाने का चम्मच जाएगा।
हम्म।
तो हमारे हाथ में चाय का चम्मच है तो हमने ये दो भर के डाल दिया इसके अंदर।
सही। बिल्कुल।
ठीक है। अच्छा, साथ साथ इसके अंदर जाएगा नींबू का रस।
ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸਾਡੀ ਆਦਤ ਹੈ ਅਸਾਂ ਸੱਟਣੇ ਲਾਜ਼ਮੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਚੱਸ ਹੀ ਬਈ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ।
हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। अब इन तमाम मसालों को हम मिक्स कर लेंगे दही के अंदर।
हम्म।
दही मैंने ले लिया था एक पाव और चिकन हमारे पास है तकरीबन आधा किलो।
ਅੱਧਾ ਕਿਲੋ ਚਿਕਨ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪਾ ਦਹੀਂ ਔਰ ਇੱਕ ਪਾ ਦਹੀਂ ਵਿੱਚ ਅਸਾਂ ਸਾਰੇ ਮਸਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਮਿਕਸ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨਾ, ਮਤਲਬ ਚਟਪਟਾ ਖਾਣੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰੇ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਆ ਕਿਵੇਂ ਖਾਂਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਲੇਕਿਨ ਬਿਰਿਆਨੀ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਹੋਵੇ ਕੋਰਮਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਚਟਪਟੇ ਹੀ ਮਜ਼ਾ ਦੇਣ।
हम्म।
क्या ख्याल है मुनीज़ा जी?
बिल्कुल ऐसा ही है, और चटपटे ना हो तो मज़ा नहीं आता, बिरयानी फीकी फीकी हो तो मज़ा बिल्कुल नहीं आता।
बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, इसके साथ हमारे पास है जर्दे का रंग, ये मैं इसके अंदर शामिल कर रही हूँ तकरीबन एक चुटकी। अच्छा, आपका जर्दे का रंग कैसा है, उसका रंग तेज़ है हल्का है, आप उस हिसाब से डालिएगा, क्योंकि देखें बिरयानी में जब चिकन है वो थोड़ी सी लाल लाल अच्छी लगती है और ख़ूबसूरत लगती है।
बिल्कुल बिल्कुल। सही सही सही। अच्छा ये चिकन वैसे ते लाल लाल थी वैसी थोड़ी जी चिकन ना है ना?
हाँ बिल्कुल, इससे लाल हो जाएगा। देखें बिल्कुल वही बिरयानी के मसाले वाला कलर आया है, आपने पैकेट का मसाला लेने की ज़रूरत नहीं है।
हाँ बिल्कुल। अच्छा मेरे को ये मुनीज़ा जी सारी ਜਿਹੜੇ waseb tv ते साडा शो दे बैठे बहुत सारे और बहुत सारे ज़बाना वाले लोग भी, मतलब मुख्तलिफ ज़ुबान वाले लोग साडे Pakistan ते जितना भी ज़बाना है ना, साडी माण हैं, साडी शान हैं।
हम्म।
ਇਹ waseb tv ਤੇ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਸਰਾਇਕੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਹੈ, ਸਰਾਇਕੀ ਜਿਹੜੀ ਅਸਾਂ ਮਿੱਠੀ ਤੇ ਮਨਮੋਹਣੀ ਲੈਂਗੁਏਜ, ਮਿੱਠੇ ਲੋਕ ਹਨ ਸਰਾਇਕੀ ਦੀ।
हम्म।
ਸੱਤ ਸਾਢੇ ਸੱਤ ਕਰੋੜ ਆਬਾਦੀ ਹੈ Pakistan ਵਿੱਚ ਸਰਾਇਕੀਆਂ ਦੀ, ਔਰ ਇਤਨੀ ਆਬਾਦੀ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਲੋਕ ਬੇ ਵੀ ਹਨ, ਉਰਦੂ ਹਨ, ਪੰਜਾਬੀ ਹਨ, ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਹਨ।
हम्म।
ਉਹ ਵੀ ਸਾਕੂ ਦੇ ਬੈਠੇ ਹੁਸਨ ਜ਼ਰੂਰ, ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੀ ਈ ਖੁਸ਼ੀਆਂ 'ਚ ਈ मज़ेदार प्रोग्राम में शामिल हैं। उन्हां को तुसां काफ़ी औरतां को शिकवा होंदे कि भई ਜ਼ਰਦਾ मतलब साकू चंगा नहीं मिलदा पिया दुकान ते, भावें ॾह रुपए दी पूड़ी मंगवाओ ते भावें वीह रुपए दी ते भावें पंजाह दी, एक ॻाल्हि है।
हम्म।
ते ਜ਼ਰਦਾ किथे असां थोड़े जी चुटकी ओह् बिछारियां सटे ना ते तेज़ थी वेंदे बहुत ज़्यादा ना, ठीक है।
हम्म।
या भला ओह् थोड़ा सटे ने तां भला उ'नें ते बड़ा मसला पड़दे, तुस अंडरस्टैंड करें पियो, ओह् भी समझदे पे होसन।
बिल्कुल बिल्कुल।
दस्सो ਜ਼ਰਦਾ केह्ड़े ਜ਼ਰਦੇ दा रंग केह्ड़ा टाइप होवे, केह्ड़ी मतलब की तरीके गिद्दा वञे, केह्ड़ी शॉप तो गिद्दा वञे?
अच्छा।
अच्छा एह् मुनीज़ा जी, ही ਜ਼ਰਦੇ ਦੇ ਰੰਗ ਤੋਂ ਆਸੂੰ, क्योंकि एह् अक्सर औरतां दा, अक्सर खवातीन दा एह् इशू होंदे ਜ਼ਰਦੇ ਦੇ ਰੰਗ दा।
हम्म।
हाली वेला थींदा पे छोटे जे वक्फे दा। मेरे waseb tv दे मिठे ते मनमोहने सराइकी waseb दे मेरे लोगों किथे ही ना वेसो तुसां रासो अपनी होस्ट zoya baloch नाल और chef muneeza नाल। छोटी जी ब्रेक। Welcome back waseb tv ਦੇ ਮਿੱਠੜੇ ਸਰਾਇਕਿਓ, ਮਿੱਠੜੀ ਬੋਲੀ ਬੋਲ ਸਰਾਇਕੀ ਔਰ ਨਾਲ ਨਾਲ ਰਹੋ ਔਰ ਨਾਲ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੇ ਵੀ ਪਿਓ। ਮੈਂ ਉਮੀਦ ਕਰਨੀ ਆ ਸਾਡੇ roti Da suwad programme ਨਾਲ। ਆਪਾਂ ਪੁੱਛਦੇ हैं chef muneeza ਕੋਲ ਕਿ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜਾ ਰੈਸਿਪੀ ਹੈ ਉਹ ਕੇ ਤੱਕ ਪੁੱਜੀ। ਜੀ ਸਾਡੇ ਚਾਵਲ ਸਹੀ ਕੇ ਤੱਕ ਪੁੱਜੇ?
अच्छा, चावल तो देखो आप पानी बॉईल हो गया, अभी हम इसके अंदर चावल डालते हैं।
हम्म।
चिकन आप देख लो, मैंने इसके अंदर चिकन पे ना पहले ही लाल रंग शामिल किया है जो जर्दे का रंग है, जिससे अक्सर आप जब बाज़ार की बिरयानी खाते हो तो चिकन बड़ी लाल लाल सी हुई हुई होती है, घर में वैसी नहीं होती, ठीक है।
हाँ हाँ। लाल लाल होंदी है।
और अब ये जो हमने मसाला तैयार किया है ये हम जो है वो चिकन में शामिल कर देंगे साथ साथ।
बिल्कुल बिल्कुल।
और ये आ गया है लहसुन अदरक का पेस्ट, ये हम एक चम्मच जो है वो चिकन में शामिल करेंगे, चिकन को लगा देंगे। और उसके साथ साथ फिर ये मसाला जो हमने तैयार किया है बिरयानी का, ये हम इसमें शामिल कर देंगे।
हाँ हाँ। अच्छा लहसुन ते अदरक दा मतलब थूम ते वसल दा पेस्ट किवें कीता वञे, मतलब की तरीके ते अक्सर औरतां कुट्टी पियाँ होंदे ते मतलब ओह् दोरी तो भी बाहर चला वेंदे लहसुन।
बिल्कुल। अच्छा, एक एक तो तरीका ये कि लहसुन अदरक का पेस्ट अगर आपको बना के रखना है तो आपने उसको फ्रीज़र करना है। फ्रीज़र कैसे करना है कि लहसुन अलग पीसना है लेकिन उसके अंदर पानी शामिल नहीं करना, और अदरक को भी अलग पीसना है, उसमें पानी शामिल नहीं करना, उसमें सिर्फ तेल डालकर, जो आपके घर में खाना पकाने का तेल है वो डालकर आप उसको पीस लें अलग अलग।
सही।
और हरी मिर्चें भी इसी तरीके से पीस के आप फ्रीज़र कर दें। जैसे अब आगे आने वाला है रमज़ान का महीना, अब उसमें हमें ज़्यादातर टाइम जो है वो इबादत को देना होता है।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। और रोज़ियां दे विच तां बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलदा इंसान। शुरू शुरू दे रोज़े तां बहुत मतलब आदत कहनी होंदी ना लगदे न, तां उन्हां रोज़ियां दे दरमियान भला औरत दा खास तौर ना घर च कम्म करन बहुत ही मुश्किल थी वेंदे। बिल्कुल रमज़ान शरीफ भी बहुत करीब हैं और रमज़ान शरीफ दे रोज़ियां च भी इंशाअल्लाह न्यू अपडेट देसूं कि क्या मतलब किवें सहरी इफ्तियारी दी तैयारी थींदी है। और तुसां इंदे विच हुण चिकन तुसां ओह् मसाला लगदे पा दित्ते वे ना, ओह् जेह्ड़ा ਬਣਾਈ ਖੜਿਆ ਸੀ ਅਸਾਂ ਪਹਿਲੇ, ਉਹ ਮਸਾਲਾ ਵੀ ਤੁਸਾਂ ਪਾ ਦਿੱਤੇ।
बिल्कुल। जी हाँ, वो डाल दिया हमने, चिकन को मैरिनेट करने के लिए रख दिया है।
बिल्कुल।
अब आधा कप जितना मैं तेल ले रही हूँ इसके अंदर, और मैंने हाँ ठीक है, क्योंकि बिरयानी थोड़ी सी जब तेल ज़्यादा होता है वो रसीली बिरयानी बड़ी अच्छी लगती है खाने में, ठीक है।
अद्धा कप। बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसके अंदर हमने जो साबुत गरम मसाला पानी में डाला था उसी तरीके से हम इसमें भी डालेंगे एक तेज़ पत्ता, ठीक है, एक दालचीनी का टुकड़ा, साथ में एक जायफल, एक बड़ी इलायची, ठीक है, दो छोटी हरी इलायचियाँ, ठीक है, ये इसके अंदर शामिल करें हैं।
सही ठीक है। बिल्कुल।
और साथ में चंद जो है वो दो से तीन लौंग और थोड़ी सी चार से पाँच काली मिर्चें शामिल कर रहे हैं, ठीक है।
हम्म। काली मिर्चा, वाह। जो ई पानी च ऐड कीते उवें ही इन्होंने इदे ऐड कर दिते ना ऑयल च। ये तो आदे पिन के जी टमाटर चाती खड़ो हुन।
बिल्कुल, ये टमाटर हमने पीस लिए हैं, तकरीबन तीन टमाटर हमने पीसे हैं आधा किलो चिकन के हिसाब से, ये हम इसके अंदर शामिल कर रहे हैं।
हम्म। माशाअल्लाह। ए गरम गरम तत्ते बड़कदे घियो है जिन्होंने टमाटर सट दिते शामिल करें, यकीनन इन्हें को पकेसन। और जिवें कि आधे प्यासे के चिकन यार ये चिकन जर्दे दी गाल थी नहीं पई, और जर्दा जर्दे दा रंग जड़ा है किवें गिनना चाहिए, कि केड़ी तरीके गिनना चाहिए?
हम्म हम्म
अक्सर सारे खवातीन आदन मतलब बहुत तेज़ रंग थी गए, थोड़ा जिहा सट्टे से तेज़ थी गए, लेकिन अक्सर खवातीन आदन कि बहुत ज़्यादा जर्दे दा रंग पा दिते से भलाई रंग नहीं कढेंदा पिया, या जर्दा होवे या चिकन पुलाव होवे जो भी।
अब उसके लिए देखिए वही बात है ना कि आपने देखना है पहले कि जर्दे का रंग किस नौइयत का है। आप हल्का सा आपने डाला और उसके बाद चेक किया उसको, ठीक है।
बिल्कुल।
चेक करने के बाद आपने अगर आपको कम लग रहा है तो थोड़ा सा और डाल दिया, ठीक है।
हम्म हम्म, हम्म।
और अगर जब आप थोड़ा थोड़ा डालेंगे तो ज़्यादा होने की चांस ही नहीं है ना, आप शुरू में ही ज़्यादा डाल दोगे तो उसका रंग तेज़ होगा तो वो ज़्यादा तेज़ रंग आ जाएगा, ठीक है।
अच्छा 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 अच्छा।
तो वो आपने देखते हुए उसको डालना है, थोड़ा थोड़ा डालें। अब इसी तरीके का नमक का हिसाब होता है, अगर आप नमक शामिल कर रहे हैं तो पहले थोड़ा डालें, एक साथ ही आप भर के डाल देंगे वो तेज़ हो गया तो कम करना मुश्किल है, लेकिन अगर कम है तो आप दोबारा और डाल के उसको बैलेंस कर सकते हैं।
सही। भरते नहीं सटना, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बैलेंस कर सकदो। अच्छा, असां इंदे विच हुण इवें आखो कि चावल भी सट गिदे से ए, मुनीज़ा जी ने जेह्ड़े पानी बॉयल काफ़ी टाइम तो थींदा खड़ा हा, जेह्ड़े चीज़ां पानी सट्टे, वॾी इलायची है, छोटी इलायची है, दालचीनी है और ॿियाँ भी चीज़ां हन जेह्ड़े उन्होंने गिड़वाए, वो पानी अच्छा खासा बॉयल ते then असां उंदे विच चावल ऐड कर दिते।
हम्म
हुण असां उंदे विच भी उहे चीज़ां सट ते गरम गरम ऑयल विच असां टमाटर को भुने खड़ू, इवें आखो भुने ही खड़ू है ना।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल, टमाटर थोड़ा सा पकना शुरू हो जाएगा तो उसके बाद हमने जो चिकन मैरिनेट की है ये इसके अंदर डाल देंगे, चिकन पक जाएगी, फिर हम कोयले का दम देंगे और फिर बिरयानी की तह दे देंगे। कितनी मुश्किल थी ज़ोया बिरयानी।
बिल्कुल, यकीन करो मुनीज़ा जी, मैं तुआडे खाने पकाउण बड़े फोकस रखनी आं, जिवें कि सारी waseb tv ते जितने ही साकू खवातीन फॉलो करनियां बैठे न, सारे Pakistan दे सारे waseb दे मिठड़े सराइकी, उन्हां को भी, उन्हां को शायद बिरयानी ना आंदी होवे, मेरे को यकीन करो कहना बनावण, लेकिन मेरे को अज पता चले बिरयानी इतनी इजी इतनी आसान तरीके नाल बन सकदी है।
अच्छा, हमारे यहाँ बिरयानी जब बनाने का सोचते हैं ना तो बड़ा टाइम यार बिरयानी में तो बहुत टाइम लग जाएगा, अच्छा हम कुछ और बना लेते हैं।
हम्म।
लेकिन जितना टाइम आपको एक सालन और एक चावल बनाने में लगता है उतना ही टाइम आपको बिरयानी बनाने में लगता है।
हाँ।
उसी तरीके से आप चावल उबालते हैं, उसी तरीके से ग्रेवी बनाते हैं, लेकिन फ़र्क ये होता है कि आप दोनों की लेयर कर देते हैं, तय लगा देते हैं उसकी।
बिल्कुल।
ठीक है, तो बिरयानी बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। कोई मुश्किल काम के नहीं।
जो अक्सर लोग डरते हैं ना बिरयानी से, मेरे ख्याल से बिरयानी कोई इतनी खौफजदा वाली चीज़ नहीं है कि आप उसको बनाने से डरे, है ना?
<laughs> मैं मैं डरदी हाँ बहुत ज़्यादा।
लेकिन अब नहीं डरेंगी इसके बाद, अगर आप डरी ना तो फिर तो ये गलत बात हो जाएगी।
हुण क्या डरसा गलत बात।
<laughs>
अच्छा ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਚਲਸੀ ਖਾਸ ਤੌਰ ਮੇਰੇ ਜਿਹੀਆਂ ਖਵਾਤੀਨਾਂ ਕੋ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਟਮਾਟਰ ਹਨ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਮਤਲਬ ਆਇਲ ਉਖੜਾ ਹੈ ਜਾਂ ਵਾਲਾ ਟਮਾਟਰ ਪੱਕ ਗਏ ਜਾਂ ਟਮਾਟਰ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਪੱਕੇ। ਅਕਸਰ ਲੜਕੀਆਂ ਨਾ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪੇਸਟ ਕਰਨੇ ਨਾ ਟਮਾਟਰ ਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਰੇ ਵਸੇਬ ਵਿੱਚ ਮਤਲਬ ਵਸੇਬ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਸਰਾਇਕੀ ਖਵਾਤੀਨ ਹਨ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਘੱਟ ਕਰੇ ਨੇ।
हम्म हम्म।
ਅਗਰ ਕरें ਤਾਂ उन्हें को समझ नहीं आता कि ਪੱਕਿਆ ਕਿਵੇਂ ਤੇ ਸਟੇਸੂ ਕਿਵੇਂ ਟਾਈਮ ਤੇ।
देखिए ये अब जब हम टमाटर पकाना शुरू करते हैं तो टमाटर में अपना पानी होता है, वो आहिस्ता आहिस्ता पकना शुरू हो जाएगा, उसका पानी खुश्क होना शुरू हो जाएगा, वो गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। अच्छा, लाल ज़्यादा होगा ना, थोड़ा मरून की तरफ इसका कलर जाना शुरू हो जाएगा, तो वो जो है आपको पता चल जाएगा कि टमाटर आपका पकने की तरफ है।
महरून की तरफ।
ठीक है, अब अब आप खुद देखें कि इसका कलर बदल गया, तेल आना शुरू हो गया ऊपर, ये देखें आपको ये तेल नज़र आ रहा होगा, सही है।
ਪੱਕਣ ਦੀ ਤਰਫ ਹੈ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। उखड़ी ਕੁੰਨੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਖੜੀ ਉਖੜੀ ਟਾਈਪ ਹੈ ਨਾ ਉਹਦਾ ਤੇਲ ਜ਼ਰਾ ਉੱਤੀ ਤੇ ਵੇਂਦਾ ਪਏ ਔਰ ਇਥੋਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਥੀਂਦਾ ਪਏ ਕਿ ਟਮਾਟਰ ਪੱਕਦੇ ਵੇਂਦੇ
हम्म। पकना शुरू हो गया। ठीक है, अब मैंने ये जो चिकन को मैरिनेट किया था मुर्गी को, ये इसके अंदर मैं शामिल करने लगी हूँ।
बिल्कुल।
ठीक है, ताकि ये भी इसके साथ साथ पक जाए।
ਪੱਕ ਵੰਞੇ।
हाँ, अब अच्छा, बहुत से लोग जो है कहते हैं बिरयानी में जो है वो आलू डलना चाहिए, नहीं डलना चाहिए, वो आपकी अपनी पसंद है।
ਆਹਾ।
अगर आपको आलू डालना पसंद है तो आलू डालें, अगर नहीं पसंद तो नहीं डालें। लेकिन आज क्योंकि हम बना रहे हैं बारबेक्यू बिरयानी, तो इसमें जो है वो आलू हम नहीं शामिल करेंगे।
बारबेक्यू बिरयानी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है, तो अच्छा, जितना ये मसाला है आपने इसको साफ़ करके डाल देना है इसके अंदर। और ये जो गंदा प्याला है ये हम यहाँ नीचे रख देते हैं।
हम्म। ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਕੋ ਮਜ਼ੇ ਦੀ ਲੱਗਦੀ ਪਈ ਏ। ਮੁਨੀਜ਼ਾ ਜੀ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਏ ਤਾਰੀ ਕੁੰਨੀ ਕੂ?
बस ये आज झटपट, मैंने कहा ना जल्दी से शो ख़त्म होने से पहले आपको बिरयानी वहाँ मिल जाएगी खाने के लिए।
ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਟੇਸਟ ਕਰੇ ਸਾਂ।
बिल्कुल बिल्कुल,
ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਰੇ waseb tv ਤੇ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਸਾਕੂ ਦੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ को भी पता चले कि हम्म, कितनी मज़ेदार कितनी चसूले खाने साडे।
चटपटी।
हाँ कितने चसूले खाने साडे किचन सेट ते ਬਣਦੇ ਨੇ। ਮੇਰੇ ਤਾਂ ਹੁਣੇ ਨਾਲ ਭੁੱਖ ਲੱਗਣ ਪੈ ਗਈ ਭਈ।
बिल्कुल, अब हम चावल ज़रा चेक कर लें कि चावल हमारा हुआ है कि नहीं हुआ।
बिल्कुल।
लेकिन चावल अभी नहीं हुआ, देखें थोड़ा थोड़ा खिलना शुरू हो गया।
ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਚਲਸੀ ਚਾਵਲ ਹਾਲੀ ਕਿਆ ਨਹੀਂ ਥੀਆ? ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਹੱਥ ਹੀ ਗਿਣਨਾ ਥਾ।
देखिए चावल देखिए बहुत से लोग जो है ना ये निकाल के इसको आप इस तरह तोड़ के चेक करेंगे तो बहुत आराम से जो है वो चावल पका हुआ नज़र आ जाएगा।
हम्म।
अच्छा, जो यकीनन हमारी waseb की जो ख़वातीन है वो बहुत एक्सपर्ट ख़वातीन जो हमारा cooking शो देख रहे हैं इस वक्त, तो वो मुझे पता है कि उनको इतना तो अंदाज़ा होगा, वो बहुत आराम से जो है वो देख लेंगे कि चावल कितना डन है या कितना नहीं है।
बिल्कुल।
लेकिन मेरी कोशिश होती है कि जब भी मैं बिरयानी बनाती हूँ तो चावल पूरा तकरीबन हम पका लेते हैं। अक्सर लोग जो है वो एक कनी छोड़ते हैं, लेकिन हमारी होती है झटपट बिरयानी है, हमें जल्दी से तैयार करनी है, तो उसको हम चावल को पूरा तैयार करके फिर दम देंगे और जल्दी से दम पे भी आ जाएगी।
हम्म। अ, मुनीज़ा जी जिवें कि अ, बिल्कुल सही आखे सारे waseb दे रन्ना बहु ही समझदार हैं, लेकिन वडेरियां या दरमियान दरमियानियां मतलब ख़वातीन अजकल दे जेह्ड़े बालां दी शादी थी वेंदी है जल्दी जल्दी, और ओह् किचन च अक्सर चावलें ते या तां चावल च हड्डी रह वेंदी है, ठीक है, या खिचड़ी बण वेंदी है।
या खिचड़ी बन जाती है।
हुने दे लिहाज ते मतलब कम उम्र च waseb सारी waseb दे जेह्ड़े हैं ना फैमिलियां ओह् शादी कर दिंदे न बच्चेआं दी। अजकल बच्चियां चावल बनेंदियां ओह् वाकई खिचड़ी बना करदे या भला हड्डी गलदी नहीं। ही वजह तो मैं तेरे को पूछे।
तो आप उसी के लिए तो हम आए हैं सिखाने के लिए, है ना, उन्हीं के लिए तो हम आए हैं सिखाने के लिए।
हाँ बिल्कुल।
तो आप हमारी
अपनी कुन्नी हुन बई के तक पुजी, बहुत मज़ेदार। ये तो हुणे नाल माशाअल्लाह रंग इतना प्यारा कड्ढा है।
हाँ, और खुशबू देखें कोरमे जैसी आना शुरू हो गई है इस वक्त।
हम्म माशाअल्लाह बिल्कुल।
ठीक है, तो जैसे ये पक जाती है तो हम उसके बाद इसकी हम इसको कोयले का भी हम दम देंगे। तो कोयला भी हम हाथ के हाथ अभी लेके और गर्म करने के लिए रख देते हैं।
अच्छा इंदे तो भी ऑयल उत्ते निकला। अच्छा रोटी कुन्नी ता पकदी रासी। मेरे waseb tv दे मिठड़े सराइकियो, मेरे शो दे सराइकियो, किथे ही ना वेसो रासो इथे ही साडे नाल waseb tv ते। असां इवें गियोसे ते इवें वलोसे। छोटा जिहा ब्रेक। Welcome back मेरे waseb tv दे मिठे ते मनमोहने सराइकियो। असां ब्रेक तो वापस आ चुके हैं, साडे नाल नाल रावण दा बहुत शुक्रिया। और असां हुण पुछसूं जिवें कि सारे Roti Da Suwad प्रोग्राम दा नां है ते असां सवादां चैसूं और chef muneeza जी किनू पुछसूं साडी साडी अज बिरयानी के तक पुजी। chef muneeza जी के तक पुजे चावल?
अच्छा, चावल देखो आपने हमारे चावल हो गए हैं। हमने क्या किया, चावल को ना हमेशा ये तरीका है कमर्शियल, जब भी आप किसी होटल में जाते हैं, किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं, तो वो क्या करते हैं, चावल जब उबालते हैं ना उसके बाद चावल को ना वो फैला देते हैं, कोई आपके स्लैब के ऊपर या कोई ट्रे में फैला देते हैं।
बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म,
उससे क्या होता है, चावल बराबर ठंडा होता है। अगर हम किसी छन्ने में रखते हैं चावल को तो नीचे से अंदर से गर्मी होती है, इसके ऊपर हवा लग जाती है, तो ऊपर से तो वो चावल खुश्क हो जाता है, लेकिन नीचे वो गर्माइश की वजह से पकता रहता है और चावल जो है ना, हाँ, तो वो खिचड़ी जैसा हो जाता है।
हम्म, बिल्कुल। गलन लग वेंदे ना चावल फिसल लग वेंदे।
तो आपने चावल हमने इस तरह फैला दिया, इसमें बीच बीच में हमने चम्मच की मदद से ना गोल गोल दायरे बना दिए। उससे क्या होगा कि जितनी गर्मी है ना चावल में, गर्माइश है, वो सारी निकल जाएगी और चावल हमारा बराबर ठंडा हो जाएगा।
हम्म बराबर ठंडा थी वैसी नहीं ता उतले चावल सही ते तलवे सारे हलवा बण वैसे न।
हाँ ठीक है, तो ये अक्सर हमसे गलती हो जाती है बिरयानी में।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, आप देख सकते हैं हमने यहाँ कोयला भी जो है वो गरम करने रख दिया क्योंकि BarBQ Chicken Biryani बन रही है।
बिल्कुल।
यहाँ हमारा चिकन भी तकरीबन तैयार हो गया है, तेल अलग हो गया है जिस तरीके से बिरयानी में होता है। अब हम क्या करेंगे कि मैं जो है ये जो कोयला है इसको, ये गर्म हो चुका है, इसको मैं इसके अंदर रख के और इसको दम दे दूँगी, ठीक है। अच्छा, अब आप क्या कर सकते हैं कि आपके पास कोई भी फॉयल है, कोई भी चीज़ ऐसी है, डबल रोटी है, कोई रोटी का टुकड़ा है, वो आपने रख लेना।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
मेरे पास ये बड़ा सा तेज़ पत्ता था, मैं इसके ऊपर इसको रख के और इसको दम दे दूँगी। अच्छा, ये मैंने रखा।
अच्छा रोटी दा टुकड़ा रख सकते हो तुसां बिया क्या रख सकते हो?
आप कोई आपने ब्रेड रख दी है, कोई प्याज का छिलका, कोई फॉयल रख दिया।
अच्छा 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 इंदे उत्ते हुन आपा सटने पे ऑयल
हाँ, ये इसके ऊपर ऑयल या घी डालेंगे, इसका धुआं आना शुरू हो गया और ये कोयले का इसको लग जाएगा दम।
ओ ताड़ी खैर।
और देखें कितनी अच्छी यहाँ पे जो है वो बारबेक्यू की <laughs> खुशबू आ रही है।
खुशबू बिल्कुल। और सारे कोल तो पत्ता हा असां पत्ता रखिए लेकिन अगर तुसां रोटी दा टुकड़ा रखो मतलब रोटी जितनी मोटी होवे कोई इशू नहीं।
कोई भी ऐसा रख दिया, हाँ, कोई फॉयल होता है, फॉयल रख दिया, ठीक है, जिससे जो है वो कोयला डायरेक्ट आपके सालन को ना लगे, ठीक है।
हाँ। बिल्कुल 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 बिल्कुल। सालन ना रवे। और देखो ना इन्हें किने क्या ट्रिक कही बिल्कुल हुन कुन्नी ते विच नज़र आंदी कहनी पई। मैं कैमरामैन को अक्सर जरा सारी कुन्नी कोल नज़र पैसन कि बिल्कुल अंदर धुआँ थी गए ना बिल्कुल धुआँ थी गए धुआँ धुआँ थी गए। हुन ये धुआँ थी वे थिया किवें? कोयला गरम है ना असां ओ पेपर ते रखते ना कोयले को मतलब उंदे उत्ते ऑयल सटे से ओ धुआँ जा छोड़न लगे असां ढकन दे दिते से दम आ गए भाई।
हाँ हाँ, अब ये क्या है कि पूरे इसके सालन में कोयले की खुशबू आ जाएगी और बिरयानी में बड़ा मज़े का जायका आएगा।
हाँ बिल्कुल। अच्छा मैं तक मज़े दी गल असां साडे waseb दे जेह्ड़े खवातीन न साकू जेह्ड़े waseb tv ते ॾेहदे पे ज़रूर ई ॻाल्हि ते खिलण वाले न ना ते ओ पता क्या करन दम किवें ॾेंदे आगे भी कुन्नी मतलब चावल पक गए या बिरयानी पक गई वलेटिया कंदूरा उंदे ते ढक्कन ते ढक्कन ढक्कन मुंदा उत्ते दोरी वल तवा वल दोरी वल।
ओहो
क्या है? आ ते बह गए। क्या बिरयानी के तक पुजी भाई? बीह मिनट बाद खोल दे दम।
ओहो <laughs> नहीं नहीं, आज मैंने आपको बताया ना बीस मिनट तो नहीं लगेंगे, बस जल्दी से हम बिरयानी ये जो है सर्व कर देंगे।
बिल्कुल।
जैसे ही अभी देखें धुआं थोड़ा सा कम होना शुरू हो जाएगा तो पूरी खुशबू इसके अंदर आ जाएगी, तो फिर हम इसको कर देंगे।
हाँ हाँ हाँ।
जब तक मैं क्या करती हूँ, थोड़ा सा हरा धनिया काट लेती हूँ, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आपको तो पता है, आप इधर आ जाए, ठीक है।
हाँ बिल्कुल।
आपको तो पता है हम साथ में सलाद हमेशा रखते हैं खाने के, क्योंकि सलाद के साथ जो है वो खाने का बड़ा मज़ा आता है। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा हरा धनिया काट लेती हूँ जो मैं इसकी तह में जो है वो लगाऊंगी, ठीक है।
हाँ हाँ। बिल्कुल ए जिवें कि हरे हरा धनिया ना वैसे भी पकवान दी शान है ना।
बिल्कुल।
जिवें कि लहसुन वल भी किते मिस थी वेंदे जेड़ा है ना सारी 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 जेह्ड़ी waseb दियाँ औरतां होंदियाँ ना हरा धनिया थूम ते प्याज मतलब वसल वसल ते हरा धनिया तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी ने हर एक सालन वास्ते क्या ख्याल है?
हम्म। बिल्कुल सही बात है।
शान है साडी कुन्नी दी।
वसल मेरे ख्याल से प्याज को कह रही हैं आप, ठीक है, थोम लहसुन को।
प्याज प्याज।
अब देखिए मुझे भी सराइकी थोड़ी थोड़ी आना शुरू हो गई है, हो सकता है आगे अगले शो में मैं भी सराइकी में बात करना शुरू कर दूँ।
इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह।
साडी प्यारी प्यारी मिठड़ी मिठड़ी जो है waseb दी waseb दी सराइकी भेड़ू भेड़ी भेड़ी, सही बोल दिया ना, कुछ कुछ तो सही बोल दिया।
ज़ुबान। सर सराइकी ज़बान। भेणी या। बहु बहु बेहतर बोल तुसा मेरे नाल खड़सो ना बुलियारी नाल ना तो तुसा बोल ही गिनसो सराइकी।
फिर ऐसा हो जाएगा ज़ोया उर्दू में बात करना शुरू कर देगी, मैं सराइकी में, <laughs> है ना?
<laughs> उर्दू भी सारी अपनी मादरी ज़ुबान है और Pakistan जितना भी ज़ुबान है वो सारियाँ मतलब असां उन्हें नाल मोहब्बत करें ने और सराइकी तो सारी मोस्ट फेवरेट ज़बान है अल्हम्दुलिल्लाह।
बिल्कुल बिल्कुल। और आपके साथ रह के आपकी ज़बान सुन के मुझे बड़ा मज़ा आता है, बड़ी मीठी मीठी प्यारी प्यारी आपकी बोली है ये, बड़ी अच्छी लगती है, दिल को छूती है सराइकी ज़बान, तो सुनने में तो बड़ा अच्छा लग रहा है।
बिल्कुल। हम्म।
और अब आहिस्ता आहिस्ता मैं भी सीखना शुरू हो गई हूँ, समझ तो मुझे ज़ोया की पूरी बात आती है।
बिल्कुल। अच्छा सराइकी जो बोलो बैठे इन्हां को समझ सारी आवी नाल नाल टक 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 खाना तुस बनांदे हो नाल नाल सुनदे वे खड़े बोलंदे वे खड़े। अच्छा मेरे को एक काम थींदे मैं चुप करदा ना मैं किचन च कोई ना गुस्से बस मैं खाना ना अगर कहीं ने मेरी तवज्जो इडे की मैं कुन्नी साड़ कर दी हाँ।
अच्छा नहीं ज़ोया, कभी ऐसा हुआ है कभी हस्बैंड जो है वो किचन में आए हैं पकाने के लिए, हेल्प करने के लिए?
हाँ बिल्कुल। हाँ मेरे हस्बैंड ने मेरे को चाय बनावन सिखाई है और उन तो बाद अ, मेरे हस्बैंड जी बिल्कुल।
ओहो, तो हस्बैंड ने मतलब इसका मतलब ज़ोया से अच्छा खाना हस्बैंड पकाते हैं।
चावल चावल। बिल्कुल क्योंकि ओह् होस्टल च रौंह्दे न ते उन्हां को सब पता ही कि किवें बणींदे न किवें नहीं बणींदे। असां घर च पले पोसे साकू बस इहो पता है खावणे ते सुम पौने। ते हाँ हुण असां पत्ते दे उत्तों पहले कोयला चाते से बड़े एहतियात नाल और कोयले चाते असां पत्ता चा गिदे ते साडी एह् कुन्नी लगदे तैयार थी गई है।
<laughs>
क्या ख्याल है?
हाँ तकरीबन बिल्कुल तैयार है। और अब जो है हम इसकी तह देना शुरू कर देंगे ज़ोया। तो मैं एक प्याला ले लेती हूँ जिसके अंदर मैं ये सालन निकालूंगी और फिर उसके बाद जो है ना हम चावल की इसी बर्तन में तह देंगे।
बिल्कुल।
जब भी बिरयानी बनाए थोड़े खुले बर्तन में बनाएं, उसका ये होता है कि चावल पे ना अच्छा सा दम लग जाता है उससे, ठीक है।
बिल्कुल। बिल्कुल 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 बिल्कुल।
अच्छा अब इसके अंदर मसाला लगा हुआ है, तेल लगा हुआ है, कोई मसला नहीं है। यही चावल जो है हम इसमें डालेंगे।
कोई मसला नहीं।
सालन हमने प्याले में निकाल लिया।
अच्छा दोबारा इंदे विच सटेंदे पे हो?
हाँ अलग अलग बर्तन क्यों गंदे करने, एक ही बर्तन में हम कर लें।
हाँ हाँ हाँ। नहीं मतलब कि इको अजां चावलें को दम बिया देवणे मतलब ये बॉयल थी गए तो इन्हें को दम भी देवणे मतलब ई कहनी कि अगर ये बॉयल थी गए थोड़े जे गल गए तो इन्हें को दम नहीं देवना।
हाँ इस पे हाँ।
मतलब आखण दा मतलब है कि तुसा एक दम देसो क्योंकि अक्सर लोग ना बॉयल थी गए चलो भाई हुन बस जल्दी जल्दी दस्तरखान <laughs> थी गया मुकम्मल।
हो गया, हाँ हो गया। तो जो है अब जो है हम ये जो सालन की लेयर है ये इसके ऊपर लगा देंगे।
आय हाय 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 माशाअल्लाह सुभान अल्लाह क्या खुशबू है यार।
अच्छा तेल भी भले आप डाल दो, है ना, बिल्कुल बारबेक्यू की जो खुशबू आ रही है बड़ी प्यारी, और बिरयानी के साथ ओए होए होए जोया के मुंह में आज फिर पानी आ रहा है।
कमाल कमाल। आहा बिल्कुल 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 मैं तो पहले चखसा भाई।
ठीक है। अच्छा ये जो आ गया इसको हम फैला देते हैं इस पर थोड़ा बराबर करके, ठीक है।
बिल्कुल।
अच्छा देखें आ, ये बिल्कुल फैल गया। इसके बाद अब हम इसके ऊपर प्याज की लेयर देंगे थोड़ी सी, आ, हरा धनिया लगाएंगे इसके ऊपर, ठीक है, जान है, ठीक है।
हाँ हाँ। अच्छा बिल्कुल ये हरा धनिया तो सारी आ, हाँ बिल्कुल सारी शान है भाई सारी हर कुन्नी दी शान है। ये क्या सटेंदे पे हो?
ये पुदीना आ गया, पुदीने को क्या कहते हैं?
पुदीना वाह। पुदीना?
पुदीना है। अच्छा ये हरी मिर्चें आ गई, बिल्कुल।
ये सावी मिर्च?
कौन सी मिर्चें?
हाँ।
सावी, सावी, सावी मिर्च, ओके।
सावी सावी मतलब ग्रीन सावी मिर्च।
और ये आ गई तली हुई प्याज, ठीक है।
तली हुई प्याज?
हाँ प्याज को आपने तल लेना है, गोल्डन कर लेना है।
वाह। ते प्याज को गोल्डन किवें करें? अक्सर अक्सर खवातीन कोल ऐसी कोई चीज़ क्या नहीं होती जिंदे उत्ते प्याज होवे या कोई चीज़ होवे उगू तलण वास्ते। तवे ते तल सकदे हैं क्या ख्याल है?
नहीं नहीं तवे पे नहीं, कढ़ाई में ही तलेंगे, लेकिन प्याज को प्याज को फ्राइंग पैन में ले लिया, कोई भी चीज़ ऐसी ले ली गहरी, कोई पतीले में तल लिया उसको, ठीक है।
कढ़ाई ना होवे फॉर एग्जांपल। ए चीज़। हाँ।
अच्छा प्याज को तलने का एक तरीका ये बताऊं कि प्याज बराबर कटी हुई होनी चाहिए आपकी, ठीक है।
हाँ। हम्म।
उसके लिए आजकल आते हैं स्लाइसर प्याज काटने के, उससे आपने स्लाइस कर लिया, उससे बराबर आपकी कटेगी।
बिल्कुल बिल्कुल।
जब बराबर कटेगी तो तलने में बराबर रंग आएगा, वरना अगर मोटी पतली होती है तो उससे क्या होता है, कहीं से तेज़ रंग आ जाता है, कहीं से पकती नहीं है, तो इस तरह आपकी प्याज अच्छी करारी नहीं होती है।
हम्म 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 हम्म। तलींदी कहनी मतलब इको भी ऑयल सट ते ही तलने।
हम्म ठीक है।
वाह जी वाह।
अब हाँ अब इसके ऊपर
हुण इंदे उत्ते बिया तुसां एह् भी सट देवणे। मैं तो मुंतज़िर खड़ी हाँ हुण पक गई है खावां।
नहीं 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 अभी इतनी जल्दी थोड़ी, थोड़ा सब्र का फल भी तो मीठा होता है।
बिल्कुल जिवें कि अपने जिवें वसेब विच साडे कोई भी मेहमान आ वञन भेणी आ वञन खाला आ वञन कोई भी आ वञे ते बिरयानी पकेंदे ते बड़ा हल्ला गुल्ला होंदे। इथों इवें गल जैसू वेला थी चुके छोटे जे वक्फे दा। waseb tv दे सोहणे मिठे सराइकियो किथे ना वेसो छोटी जी ब्रेक। Welcome back मेरे waseb दे मिठे सराइकियो। साडे Roti Da Suwad programme में तारा welcome. और असां ॾिठे हैं सारे चावल के तक पुजन। जी मुनीज़ा शेफ जी सारे चावल के तक पुजन दसो हुण साकू।
अच्छा देखिए ब्रेक से पहले हमने इसके ऊपर चावल डाले थे, हमने आगे कुछ भी नहीं किया, हमने आपके लिए रोका हुआ था इसको।
बिल्कुल।
अच्छा ये जो थोड़ी सी तली हुई प्याज मैंने बचाई थी ये इसके ऊपर से मैं छेड़ा करी हूँ इसके ऊपर। अच्छा बिरयानी के अंदर जो है वो प्याज की सबसे अच्छी खुश खुशबू जो है वो आती है।
आहा।
साथ साथ इसके अंदर ना हम थोड़ा सा ये जो नींबू का रस है ये शामिल करेंगे इसके ऊपर, ठीक है,
हम्म। जेड़ा कि असां हमेशा लीमू दा रस असां चटपटा असां क्योंकि खाने असां चटपटा खावण दा स्वाद रखे ने, बल्कि साडे waseb tv ते जितना भी खवातीन ने चटपटा ही खांदे होसन, तां लीमू दा स्वाद लाजमी होना चाहिदा।
बिल्कुल ऐसा ही है। हाँ अच्छा, ये जायफल जावित्री का पाउडर है, ये सिर्फ एक चुटकी जाएगा।
क्या सटने पियो?
जायफल लेनी है, जावित्री लेनी है, इसको पीस लेना है, इसका पाउडर कर लेना है। ये सिर्फ एक चुटकी जाएगा, इससे खुशबू जो है बहुत अच्छी आएगी आपकी बिरयानी में। ये पिसा हुआ गरम मसाला है, जैसे कि हमेशा हम लास्ट में डालते हैं।
वाह,
ये समझे कि ये इससे अच्छी बिरयानी की जो खुशबू है वो बड़ी, वो भी प्यारी आएगी।
बिल्कुल।
सही है। साथ साथ अब जो उसमें जाएगा जर्दे का रंग, तो वो मैं एक प्यार,
अच्छा, जर्दे दा रंग दोबारा तू मतलब सटने।
हाँ
हाँ बिल्कुल भाई, रंग बिरंगी बिरयानी जिवें आप बाजार दे दे हैं, आप आदे उवें सारे को क्यों नहीं बढ़दी, थोड़ी जी चिट्टी थोड़ी जी लाल। तो अज दसे सू कि किवें बढ़दी है भाई, एंड सटने।
बिल्कुल ठीक है। हाँ, अब ये जर्दे का रंग हमने डाला है, पानी के साथ मिक्स किया है। बहुत से लोग दूध में भी मिक्स करके डालते हैं, उससे इसका रंग थोड़ा पिलास की तरफ आ जाता है, ये लाल की तरफ है। ठीक है।
अच्छा, दूध दूध च पाते भी ये सटना पौंदे?
हाँ अच्छा, बहुत से लोग कहते हैं ना बिरयानी दम पे नहीं आ रही, इतनी देर हो गई, तो हल्का सा ना एक चम्मच जितना अगर आप दूध डाल देंगे दम से पहले तो बिरयानी आपकी बहुत जल्दी दम पे आ जाएगी। ये इसकी एक ट्रिक है।
अच्छा,
ठीक है। अच्छा, ये साथ में हमने ये जर्दे का रंग डाल दिया इस तरीके से, थोड़ा सा दूर दूर करते हुए डालें ताकि हर तरफ जो है वो रंग वाले चावल आ जाए।
वाह, चावल आ वञनि, वाह क्या गाल है भाई।
ठीक है, ये हमने कर दिया। और अब जो है हम इसको जो है वो ढक देंगे, दम पे रख देंगे हमारी बिरयानी को, ताकि जल्दी से ये दम पे आ जाए और ज़ोया को हम खाने के लिए हमारी बिरयानी दें। अच्छा, लास्ट में हम ये ज़ाफ़रानी केवड़ा है, ये एक दो कतरे बस डालेंगे इसमें हम,
बिल्कुल। एक दो कतरे क्यों?
बस।
हुण कहीं दा दिल थी पवे ज़्यादा सटण वास्ते तां नुकसान तो कहनी?
नहीं तो वरना इसमें बिरयानी में बहुत ज़्यादा खुशबू आ जाएगी केवड़े की।
अच्छा, केवड़ा मतलब बहु कम सटणे, ज़्यादा ना पवे।
हाँ
अगर ज़्यादा पै ही वञे, एक ॻाल्हि है, मतलब अक्सर खवातीन घर कम करे बैठे, बाल कमीज़ छिके ने, चोला पकड़े ने, मम्मा मम्मा ज़्यादा वञ ही पौंदे ना आखिर, <laughs> तो उन्हें कोई वो नुकसान तो कहनी, चावल गल तो नहीं वेंदे?
हम्म नहीं, नुकसान तो कोई भी नहीं, बस खुशबू बहुत ज़्यादा आ जाएगी। नहीं नहीं नहीं, चावल को कोई नुकसान नहीं, किसी चीज़ को नुकसान नहीं, बस वो खुशबू जो है केवड़े की वो बहुत ज़्यादा आ जाएगी।
खुशबू बहुत बिल्कुल।
तो इसका हल ये कि वो जो एक ढक्कन जो होता है इसकी बॉटल का, उसमें डालें, छोटा ढक्कन, और वो डाल दें तो बच्चा अगर खींचे भी तो सिर्फ ढक्कन ही डलेगा, उससे ज़्यादा नहीं डलेगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
सही है, डायरेक्ट बॉटल से ना डालने जाए।
अच्छा, हुण जिवें कि रमज़ान शरीफ करीब है, बहुत ज़्यादा नज़दीक है रमज़ान शरीफ।
हम्म
रमज़ान शरीफ दे आवन दे माशाअल्लाह बहुत ज़्यादा खुशियाँ हैं सारे सारे मुसलमानां को, आल Pakistan को, पूरी दुनिया जितने भी मुसलमान हैं, रमज़ान ता वल रमज़ान थी रमज़ान शरीफ। मेरे को ये थोड़ा जिहा तुसां ये दसे सोचा, मेरे को भी waseb tv ते जितने खवातीन दे दिया बैठे, जितने लोग दे दे बैठे हैं, ओ भी waseb tv ते जितने खवातीन लोग दे दे बैठे उन्हें को ये पता चलना चाहिए। अक्सर इफ्तियारी इफ्तियारी दा टाइम आंदा ना, ओ भरा पिया होंदे सारा मैदान, और तापो तापो करते खाते ना वल बंदा अच्छा, अक्सर लोग डाइट भी करने पे नॉर्मल भी खांदे पे होवन ना, नॉर्मल ज़्यादा ना खावन तां ओह् वल भी उन्हें दा पेट ना जेह्ड़ा ना फुल वेंदा होंदे ज़्यादा।
फिर पड़ जाते, सो जाते। हम्म।
ते मेरे को तुस ज़रा एह् रमज़ान शरीफ तो ताकि पहले लोग तैयारियां करने वदे होंदे ना, तो ओह् लोकें को पता चल वञे कि किवें तुस अपना इफ्तियारी करनी है और सहरी च कितना लाइट गिनने या ज़्यादा गिनने या नॉर्मल गिनने, क्योंकि भुख तो यार रोज़े नाल लगदी है ना, रोज़ा दा ना।
बिल्कुल बहुत लगती है। अच्छा ज़ोया, इसका हल ये है कि इफ्तारी के लिए थोड़ा सा आइडिया ये दूंगी कि सुबह में एक तो निहार मुँह जब आप रोज़ा रखते हैं तो हमारे यहाँ गर्मी ही होती है ज़्यादातर, तो आप दही जो है वो लाजिम अपनी सहरी में लें।
हाँ। हम्म, हम्म। बिल्कुल। बहुत गर्मी होती है।
और जब इफ्तार का टाइम होता है तो हम लोग क्या करते हैं कि ज़ोया, अच्छा ज़्यादातर हम वज़न कम करने जाते हैं कि यार रोज़े में हमारा वज़न कम होगा, लेकिन सबसे ज़्यादा चीनी जो है वो हम इफ्तार में ले रहे होते हैं।
बिल्कुल।
जैसे हमने फ्रूट चाट में डाल दी, शरबत में डाल दी, चाय, वो चाय में डाल दी और कोई मीठा बना लिया साथ में उसमें।
हाँ।
तो आप सोचिए एक दिन में आप कितनी चीनी की मिकदार ले रहे हैं, तो वज़न कम क्या, वज़न तो डबल ट्रिपल हो जाता है, है ना?
ट्रिपल हो जाता है, बिल्कुल। अच्छा, वजन, वजन तो आपा मतलब वजन दी भी गल करके, लेकिन मैदा अक्सर फुल वेंदे यार।
वो दरअसल बात ये होती है कि जब आपका पूरा दिन पेट खाली रहता है तो वो गैसेस बनते हैं। तो इसका हल पता है क्या है, इफ्तार में जब आप इफ्तार करें तो उसके बाद तो एक चुटकी जो है वो ज़ीरा ले लें और उसको चबा लें, चबा के उसको उतार लें, पानी पी लें ऊपर। उसके बाद जो आपके पेट में जितने भी गैस बन रहा है वो ख़त्म हो जाएगा, आपका हाजमा अच्छा हो जाएगा और आपको खाना हज़म हो जाएगा।
अच्छा, ये रोटी तो बात करना चाहिए या वैसे तो रोटी खाने तो बाद, बिल्कुल
रोटी खाने के बाद, ठीक है, जब आप खा लें उसके बाद खाने के बाद एक चम्मच, एक चाय का चम्मच या एक चुटकी ज़ीरा ले लें और उसको चबा लें।
बिल्कुल, क्योंकि मैं इन चीज़ के मामले च मैं खुद भी हालांकि इतना कह नहीं खांदी इफ्तार दे टाइम पेट बिल्कुल फुल वेंदे। और बाकी अ, अ, अल्लाह ताला भला करे, अपनी बिरयानी भी तैयार थी वाली है ना।
बस देखें हल्का हल्का धुआं आ गया है ऊपर, बिरयानी तकरीबन हमारी तैयार है।
और बिल्कुल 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 बिल्कुल
तो बस इसको हम अभी निकालते हैं। मैंने कहा था ना झटपट बिरयानी है हमारी, बस एक मिनट और देंगे इसको और फिर इसको हम निकाल लेंगे।
बिल्कुल। अच्छा, ये एक मिनट मेरे को ये दसो, ये तुसा ए माशाअल्लाह गिलासी जेड़ा पाती खड़ो, ये दही है ना?
हम्म।
चलो ये सलाद तो ठीक है, लेकिन दही इंदे उत्ते सर ते खासू क्या क्या सीन है? अक्सर तो लोग कुट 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 दोरियां चटनियां खांदे न, चटनी खावनी है सब भाई।
देखिए बिरयानी के साथ जो है ना वो रायता या दही बड़ा अच्छा लगता है। अच्छा आपको पता है कि मैं अपने हर खाने के साथ सलाद ज़रूर रखती हूँ, क्योंकि वो लाजिम होना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
उससे जो है वो फाइबर का सोर्स होता है, आपको खाना हज़म होता है, फिर सब्जियों की तवानाई आपको मिलती है।
हम्म।
अक्सर हम जब भी सब्जियाँ पकाते हैं तो उसको पका के उसकी तमाम जो तवानाई होती है, उसके अंदर न्यूट्रिएंट्स होते हैं, वो हम जला देते हैं।
बिल्कुल।
तो इस तरीके से लाजिम अपने खाने में सब्जियाँ शामिल रखा करें। तो कोई भी खाने से थोड़ा सा सलाद बना दिया। अब आज देखें हमने कुछ भी नहीं किया, लंबा लंबा इसको कट किया, इसमें ग्लास में डाल दिया, बड़ा खूबसूरत सा भी लग रहा है और अच्छा भी लग रहा है और एक जो है साथ में खाने में भी मज़ा आएगा।
हम्म।
अच्छा बिरयानी हम ऐसा करते हैं निकालते हैं।
बिल्कुल।
अब ज़ोया, अब ज़ोया तैयार है?
आहा, मैं तैयार हाँ, तुसा तैयार हो waseb दे सोहने सराइकियो?
<laughs> ठीक है, तो जो है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
बिस्मिल्लाह।
और आप ये देखें कि जो है हमारा खुशबू आ गई है।
आ क्या खुशबू है भाई, कमाल,
हाँ, और ये बिरयानी का रंग देखें आप कितना अच्छा आ गया, धुआं भी निकल रहा है।
माशाअल्लाह माशाअल्लाह।
ठीक है,
मैं अपने कैमरामैन को आखसा कि भाई ज़रा बिरयानी ते कैमरा सटेसन ताकि सारे waseb tv ते जितने भी दे दे बैठे waseb वाले देख सन कितना मज़ेदार बिरयानी बढ़ गई है। वाह कमाल।
हम्म अच्छा अब इसको हम निकाल लेते हैं और इस तरह मिक्स करते हुए और ये देखें धुएंदार बिरयानी हमारी तैयार है इस वक्त।
बिल्कुल बिल्कुल। आहा हा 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 क्या खुशबू। भाई भुख ना भी लगे ना। अच्छा सराइकी सॾे ने लुंधे। भुख ना भी लगे त लुंधा पा वेंदे अपने आप खास तौर बिरयानी बणी हुई और भी chef muneeza जे बंदे बिरयानी बना ते मेरे सामने प्लेट चाती खड़े होवन।
हाँ।
त वल चम्मच चम्मच त लभणा पोसी बिल्कुल। तुसां मेरे को एह् दस्से सो कि ई बिरयानी तो बाद मतलब एह् जितना आपां एह् बनाए से सारा कुछ सट्टण तो बाद बिया इंदे विच कुछ बिया चटनी उत्तू कोई बी चीज़ सट्टनी है?
हम्म। नहीं अब कुछ भी नहीं डालना बिरयानी बिल्कुल हमारी तैयार है। हम हमारे व्यूअर्स को पहले दिखाते हैं फिर जो है हम आपको टेस्ट कराते हैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। सब तो पहले तुसा देख सो कि कितना खूबसूरत। अच्छा सावी मिर्ची विच बिल्कुल कहनी गली होई। सावी मिर्ची जिवें कि आपां चावल बनाने या कोई चीज़ भी बनाने तो सावियाँ मिर्चां बिल्कुल गाल देंदे हैं गाल ते उनते भात बना ते खावणे ठीक है। लेकिन अक्सर मुनीज़ा जी बनांदे खड़े होंदे न ते तुसां देखदे हो सो सावी मिर्ची ते हरे धनिया बिल्कुल भी कहनी गलदा होंदा। ते बाकी हम्म धुआँ भी निकलदा पे माशाअल्लाह मुनीज़ा जी बहुत खुशबू है।
हम्म और अब ये बिरयानी जब हमने दिखा दी हमारे व्यूअर्स को तो अब हमारे साथ ज़ोया है उनको हम ये टेस्ट करवाते हैं साथ में ये सलाद भी हम रखते हैं।
हम्म कमाल thank you so much.
और ज़ोया ये बिरयानी हुई आपकी ठीक है?
<laughs> Thank you so much.
अब जो है ज़ोया टेस्ट करके बताएंगी और अब कड़ा इम्तिहान है इस बिरयानी का।
हम्म एकदम मज़ेदार। इहो जी बिरयानी हम्म अम्मा याद आ गई है।
<laughs> तो वो जो माँ के हाथ का जायका होता है वो याद आ गया आपको है बिरयानी में?
हम्म माशाअल्लाह मुनीज़ा जी हत्थां ते क्या पढ़ते तुसां पकांदे होंदे हो?
<laughs> मैं बाबा जी के पास से होके आती हूँ तावीज़ लेके।
हम्म <laughs> तुसां नहीं मन्नना तवीज़ गिनण मता पुज वञे
नहीं मैंने जैसे कल भी बताया था कल भी बताया था कि दिल साफ रखे दुरूद शरीफ पढ़े अल्लाह ताला का नाम लेके शुरू करें अल्लाह ताला खुद ही उसमें जायका भी डाल देते हैं और बरकत भी डाल देते हैं।
तरीके दी गाल होंदी है। हम्म मुनीज़ा जी जिवें कि तुसां बहुत मज़ेदार बिरयानी बनाए वे और और बहुत ज़्यादा मज़ा आंदा पे और मैं मज़ीद ई ब्रेक तो मतलब ई वञण दा टाइम थी गया सॉरी वेंदे वेंदे मैं आखसां कि waseb tv ते जितने सारे waseb लोग दे बैठे साकूं waseb दे मिठे लोग दे बैठे इवें तुसें ही अपने बालां को अपने माँ प्यो को अपने हस्बैंड को अपने ससुराल को मैके को सबको बढ़ाते तुसां नवी नवी डिशेस जिवें दे मोहब्बतां वधदियाँ खाने नाल है ना?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
क्यों आखदे कि भाई अज खाने तो गुस्सा गिनो अज खाने ते खाने दा तो बहाना होंदे मोहब्बतां बस वधदियाँ ना। और वञण दा वक्त आ गया सारा। इंशाअल्लाह नाल नाल रासूं। साडे roti da suwad programme तुसां देखण बिल्कुल ना भुलाए। हमेशा नाल है chef muneeza जी अपनी zoya baloch को इजाज़त ॾेसो नाल नाल रासो waseb tv दे। अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफ़िज़।